हेलो फ्रेंड्स, vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करेंगे, जो कि है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है कि आचार संहिता लगने की वजह से, चुनावी आचार संहिता लगने की वजह से सारी प्रक्रियाएं रुकी हुई थी और अब जब इलेक्शन कंप्लीट हो गए हैं, फिर से वही जो पुरानी गवर्नमेंट थी वही रिपीट हो गई है। यहाँ पे किसी सरकार की बात नहीं की जाएगी, किसी पार्टी की बात नहीं की जाएगी, सिर्फ जो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि भर्ती कब तक आएगी, आएगी या नहीं आएगी, या फिर आएगी तो कितने पदों पे आएगी, इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। कुछ चीज़ों को लास्ट में मैं आपको दिखाना चाहूँगा प्रूफ के रूप में कि थोड़ा सा आप लोग तैयारी करते रहिए, ठीक है, हल्के में ना लीजिए चीज़ों को, इसलिए, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक कुछ चीज़ें दिखा ही देता हूँ। सबसे पहले देखिए, अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो वैकेंसी आई थी उसमें देखिए कितना कितना समय दिया गया था। पिछली बार जो दो हज़ार सत्रह में इलेक्शन हुए थे उसमें इलेक्शन आपके उसमें जो शपथ ग्रहण समारोह था वो दो हज़ार सत्रह का जो था वो भी मार्च में पंद्रह मार्च के आसपास हो गया था, ठीक है, पंद्रह मार्च के आसपास हो गया था। लेकिन जो गवर्नमेंट थी वो रिपीट सॉरी चेंज हुई थी, गवर्नमेंट जो चेंज हुई थी तो पूरा का पूरा सिस्टम बदलना पड़ा होगा, मतलब पूरे मंत्रिमंडल का पूरा बदला गया होगा, ठीक है। और उसके अलावा जो विभाग में अधिकारी हैं वो सारे चेंज किए गए हों, चाहे पीएनपी हो, चाहे शिक्षा निदेशालय हो, चाहे बेसिक शिक्षा विभाग हो, सब में अधिकारियों का भी को भी बदला गया होगा, ठीक है। तो चार पाँच महीने तो इसी इन्हीं प्रोसेस में लग गया होगा। उसके बाद अगर चार पाँच महीने निकाल दें, उसके बाद अगर टोटल ओवरऑल अगर मार्च से ही देख लें तो आठ नौ महीने में यहाँ पर नई वैकेंसी आ गई थी। लेकिन उसमें क्या था कि नए विभाग में सभी अधिकारी लगभग बदले गए होंगे और इसके अलावा मंत्रिमंडल पूरा बनाया गया होगा, ठीक है, तो गठन किया गया होगा, तो इसमें भी समय काफ़ी लगता है। इस बार की परिस्थिति दूसरी है कि जो पुरानी जो सरकार थी वही रिपीट हो गई है, तो ये सब चीज़ें बहुत ही कम स्तर पे होंगी, ठीक है। पहले तो ये देख लीजिए। और अब इस बार जो वैकेंसी आएगी उसमें भी बहुत कम समय दिया जाएगा। इसका आपको प्रूफ मैं दिखा देता हूँ कि आवेदन तिथि पिछली बार पाँच पच्चीस एक पच्चीस जनवरी को स्टार्ट हुई थी, अंतिम तिथि पाँच फरवरी रखी गई थी, ठीक है। और परीक्षा बारह तीन दो हज़ार अठारह, ये अड़सठ हज़ार पाँच सौ का मैं दिखा रहा हूँ। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में चौंतीस दिन दिए गए थे सिर्फ परीक्षा के लिए, क्योंकि अट्ठाईस दिन की फरवरी थी, ठीक है, चौंतीस दिन दिए गए तो पैंतीसवें दिन पेपर करवा लिया गया था। उनहत्तर हज़ार में भी यही स्थिति रही थी, इसमें तो बहुत ही मतलब बहुत ही कम समय दिया गया था, ठीक है। आवेदन तिथि स्टार्ट हुई थी छः बारह को और छः एक को, मतलब छः जनवरी दो हज़ार उन्नीस को। ये देखिए नई भर्ती का पेपर हो गया था, मतलब एक महीना टोटल दिया गया था। और अंतिम तिथि से सिर्फ अंतिम तिथि से सिर्फ पंद्रह दिन दिया गया था, चौदह दिन, पंद्रह दिन दिया गया था और सोलहवें दिन पेपर करवा लिया गया था। और एक और चीज़, कुछ लोग जो कह रहे हैं वैकेंसी नहीं है कि वैकेंसी हंड्रेड परसेंट आएगी, पिछली बार भी आप लोग देख लीजिए तो देखिए दो हज़ार अठारह में ही अड़सठ हज़ार पाँच सौ आई थी और लास्ट में दो हज़ार अठारह में ही यहाँ पे उनहत्तर हज़ार वैकेंसी आई थी। किसी को भी उम्मीद नहीं होगी कि इतनी जल्दी जल्दी आ जाएगी, ठीक है। और बाकी आप पिछले तीन साल से देख रहे हैं कोई वैकेंसी नहीं आई थी, ठीक है। ये मान के चलिए और हंड्रेड परसेंट आप लिख के रख लीजिए कि आपकी भर्ती जरूर आएगी। कब तक आएगी इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि देखिए मेरे हिसाब से कोई मैं ज्योतिष नहीं हूँ या फिर कोई मतलब गवर्नमेंट में खुद नहीं हूँ, जैसे कुछ लोग भविष्यवाणी कर देते हैं कि इतनी इस महीने आएगी, लेकिन जिस हिसाब से मुझे लग रहा है, मेरे हिसाब से आपकी जो मई में वैकेंसी आ सकती है, मई तक आपकी वैकेंसी आ सकती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मंत्रिमंडल का विस्तार इनको करना नहीं है, ठीक है। कुछ मंत्री बदले जाएंगे थोड़ा बहुत, और शपथ ग्रहण हो सकता है होली से पहले ही हो जाए, ठीक है। उसके बाद आचार संहिता हट जाएगी, उसके बाद पीएनपी अपने कार्य शुरू कर देगा, यूपी ट्रिपल एस ने कार्य शुरू कर दिए हैं, आपने देखा होगा लोअर पीसीएस का रिजल्ट आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ें यहाँ पे स्टार्ट हो गई हैं। अब देखिए मई तक अगर आपकी वैकेंसी आ जाती तो पेपर वही आपका एक महीने के अंदर हो सकता है, थोड़े बहुत हो सकता है फॉर्म आने, आने के बाद कुछ कोर्टबाजी होती है, हर हम हर पेपर में होती है, ये तो आप लोग सब लोग जानते हैं, तो हो सकता है पेपर थोड़ा बढ़ जाए और नहीं हुई तो बहुत अच्छी बात है। दूसरी चीज़ है यूपी टेट का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद देख लेना आप लोग फिर से माहौल बन जाएगा जो पहले था, बिल्कुल वैसा ही माहौल फिर से बन जाएगा। और रही बात वैकेंसी की, सबसे बड़ी बात यही है कि जैसा कि आप सभी को पता है कि एक शासनादेश आया था चुन-, चुनावी आचार संहिता से जस्ट पहले, ठीक है, बेसिक शिक्षा मंत्री की तरफ से, कोई पीएनपी की तरफ से नहीं आया था, लेकिन उसमें कहा गया था कि सत्रह हज़ार पदों पर नई भर्ती की जाएगी, सत्रह हज़ार पदों पर, ठीक है। तो अगर आपकी मई के आसपास अगर आपकी परीक्षा होती है तो ये मान के चलिए जो आपकी भर्ती आएगी वो सत्रह हज़ार ही आएगी, ठीक है। ज़्यादातर चांस यही है कि सत्रह हज़ार भर्ती आएगी। और अगर कुछ हो सकता है कि कुछ पद या फिर नहीं, अब तो आपको सभी को पता है कि शिक्षा मंत्री जी हैं वो अपनी सीट हार गए हैं, तो पूरी पूरी उम्मीद है कि अब तो मतलब वो तो नहीं बनेंगे, ठीक है, तो कोई और शिक्षा मंत्री आएंगे, हो सकता है उससे उनको सबक मिले, क्योंकि जितने मार्जिन से वो हारे हैं, अगर देखा जाए तो पंद्रह सौ वोटों से शिक्षा मंत्री हारे हैं, अगर थोड़ा सा भी वो विनम्र रहे होते तो शायद जो डीएलएड और B Ed, B Ed, D El Ed, D El Ed वाले हैं, यही लोग उनको जिताने के लिए काफ़ी होते। पंद्रह सौ का मतलब है अगर आठ सौ वोट इधर आ जाते उधर से तो इनका काम हो जाता, सौ वोटर से जीत जाते, ठीक है। तो ये मान के चलिए कि इनको भी अंदर से लग रहा होगा कि जो बच्चे थे, जो डीएलएड वाले थे, जो परेशान थे, उन्हीं की वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पे इनको नुकसान हुआ है, ठीक है। तो ये मान के चलिए आपकी वैकेंसी ज़रूर आएगी, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगी, और बस एक उम्मीद यह है कि सत्रह हज़ार वैकेंसी ही आएगी, ठीक है। अभी के लिए इतना ही है, हो सकता है बहुत बड़ी मेहरबानी हो जाए तो बढ़ जाए पद, लेकिन सत्रह हज़ार मान के अभी अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि समय आपको नहीं दिया जाएगा, ये मैंने आपको प्रूफ भी दिखा दिया है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको सारी जितने भी आपके डाउट होंगे वो सारे कंप्लीट मतलब हो गए होंगे। अगर एक भी आपके मन में रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कह पूछ सकते हैं, हो सकता है रिप्लाई करने में आपको हमको एक डेढ़ घंटा लग जाए, ठीक है। हो सकता है मैं अगर देखूंगा तो तुरंत रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।